Hello everyone, welcome back to our YouTube channel APC Academy. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टीथ के स्ट्रक्चर के बारे में और उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो डिस्कस करेंगे। और जो टीथ है ये पार्ट है डाइजेस्टिव सिस्टम का, या हम कहें कि तो डाइजेशन में जो है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। So let's start. First study of teeth is called odontology. जो टीथ की स्टडी है इसे कहा जाएगा ओडोंटोलॉजी। सेकंड है जो टीथ का अरेंजमेंट रहेगा जॉ में, तो उसके लिए टर्म यूज की जाती है dentition. Dentition is arrangement of teeth on jaw. Next हम इसमें बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ टीथ की। सो टीथ जो है वो थ्री रीजन्स में डिवाइडेड है, जैसा कि आप देख सकते हैं डायग्राम में। It is divided into three regions. First is crown, second neck region and then root region. ये तीन रीजन्स में जो है वो डिवाइडेड है। फर्स्ट हम बात करेंगे जो क्राउन है, it is the exposed region. जो हमें नजर आता है वो कौन सा रीजन होता है, that is crown, white colour का जो रीजन होगा। और अगर बात की जाए जो क्राउन है, it is covered by white shining material called enamel. It is covered by white shining material that is enamel जो है उसको कवर करेगा। और अगर एनामेल की केमिकल कॉम्पोजिशन की बात की जाए then it is made up of hydroxy apatite. ये किससे मिलकर बना है, तो हाइड्रोक्सी एपेटाइट से मिलकर बना है, जिसमें जो मेन कंपोनेंट रहता है वो है कैल्शियम फॉस्फेट और इसके अलावा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी रहेगा। Second, enamel, it is the hardest substance of human body. Hardest substance is enamel. Second, major part जो है टूथ का वो किससे मिलकर बना है, so major part it is made up of hard tissue that is named as dentine. तो ये जो है वो डेंटाइन से मिलके बना है। अब अगर हम डायग्राम में देखें तो सबसे बाहर जैसा कि हमने बात की जो क्राउन है इसमें जो इसकी कवरिंग रहेगी वो कौन सी है, एनामेल होगी। Then enamel के नेक्स्ट जो रीजन आता है जो कि मेजर पार्ट टूथ का बनाएगा that is dentine. और अगर बात की जाए डेंटाइन की फॉर्मेशन कौन करेगा, तो dentine it is secreted by odontoblast cells. और एनामेल की जो सिक्रेशन है it is secreted by ameloblast cells जो है वो इसकी फॉर्मेशन करेंगी। और इसकी ओरिजिन की अगर हम बात करें, जो एनामेल है it is ectodermal in origin, यानी कि ये एक्टोडर्म से ओरिजिनेट हुआ है, जो जर्म लेयर रहेगी it is ectodermal in origin.
And dentine it is mesodermal in origin. ये मेसोडर्म से जो है वो ड्राइव किया गया है। बाकी डेंटाइन के बाद जो नेक्स्ट रीजन रहता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक कैविटी यहाँ पे प्रेजेंट है and this cavity is called pulp cavity, या हम इसे क्या कहेंगे, पल्प चैम्बर कहेंगे। एंड जो पल्प कैविटी है it contains pulp. इसमें क्या प्रेजेंट है, तो इसमें लिविंग टिश्यू प्रेजेंट है, that is pulp. एक चीज ध्यान रखनी है कि जो डेंटाइन रीजन है वो भी क्या है, लिविंग रीजन रहेगा, या हम कहें लिविंग टिश्यू से मिलके बना है। लेकिन जो एनामेल है this is non living, enamel is non living substance है ये, जो कि हार्डेस्ट सब्सटेंस है ह्यूमन बॉडी का। अब नेक्स्ट जो कैविटी यहाँ पे प्रेजेंट है, जो पल्प कैविटी है, इसमें क्या प्रेजेंट है, तो इसमें जो है वो डिफरेंट ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है और साथ में जो है वो नर्व्स का नेटवर्क यहाँ पे है। और ये जो नर्व्स का नेटवर्क है ये कहाँ से एंटर हो रहा है, तो ये जो है वो रूट कैनाल से एंटर हो रहा है। जो ये कैनाल आप यहाँ पे देख सकते हैं, these are root canals, यहाँ से जो है इसकी एंट्री होगी। इसके साथ साथ में जो नेक रीजन है, नेक रीजन में क्या प्रेजेंट है, तो यहाँ पे जिंजिवा प्रेजेंट है। Gingiva it is also known as gum, जिसे हम मसूड़े कहेंगे। सो गम जो है ये कौन से रीजन में है, ये है नेक रीजन में। साथ ही इसके साथ अगर हम बात करें, एक सीमेंटम सब्सटेंस है, जो सीमेंटम है ये कैल्शियम रिच सब्सटेंस रहेगा। अब इसका रोल क्या होता है, तो सीमेंटम और साथ में यहाँ पे एक पेरिडोंटल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, पेरिडोंटल मेम्ब्रेन, ये दोनों जो है वो टूथ को जो सॉकेट होगा जॉ बोन का उसमें फिक्स करने में हेल्प करेगा। सो, ये है स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर में हमने बात की कि जो टूथ है इसके तीन रीजन्स हैं, थ्री रीजन्स में ये डिफरेंशिएटेड है। First is crown, second is neck और जो थर्ड रीजन है that is root. और जो फर्स्ट रीजन रहेगा क्राउन, उसमें हमने बात की जो एक्सपोज्ड पार्ट है that is enamel, और एनामेल जो है हार्डेस्ट सब्सटेंस है ह्यूमन बॉडी का। इसके सिक्रीशन कौन सी सेल्स कर रही हैं, तो अमेलोब्लास्ट सेल्स जो है वो इसे सिक्रेट करेंगी। सेकंड जो मेजर पार्ट है टूथ की स्ट्रक्चर का that is dentine, और डेंटाइन क्या है, एक लिविंग टिश्यू है। इसकी फॉर्मेशन कौन करेगा, तो ओडोंटोब्लास्ट सेल्स करते हैं। जो ओडोंटोब्लास्ट सेल्स हैं, ये जो सेल्स रहेंगे ये पल्प कैविटी की लाइनिंग भी बनाते हैं। सेकंड पल्प चैम्बर, जो पल्प चैम्बर यहाँ पे प्रेजेंट है, यानी कि ये जो कैविटी यहाँ पे प्रेजेंट है इसमें क्या प्रेजेंट है, तो इसमें टिश्यू प्रेजेंट होगा, that is pulp इसमें प्रेजेंट है। आगे हम बात करेंगे पल्प का क्या रोल रहेगा। Then blood vessels और नर्व्स, ये रूट कैनाल के थ्रू जो है वो एंटर करेंगी पल्प कैविटी में। एंड सीमेंटम और पेरिडोंटल जो मेम्ब्रेन है इनका क्या रोल रहेगा, तो ये जो है वो टूथ को फिक्स करेंगे सॉकेट ऑफ the bone में, जो जॉ बोन होगी उसके सॉकेट में उसको फिक्स करने का काम इनका रहेगा। सीमेंटम जैसे कि सीमेंट काम करता है उसी तरह से, और साथ में पेरिडोंटल मेम्ब्रेन का ये रोल है।
नेक्स्ट हम यही पॉइंट्स जो है आगे डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि हमने बात की जो नेक रीजन है, neck it is the middle part of the tooth and covered by gum और जिंजिवा। ठीक है, इसको जो है कवरिंग किसके साथ हो रही है, तो इसको कवर कर रहा है यहाँ पे गम और जिंजिवा प्रेजेंट है। जिंजिवा से रिलेटेड आपने एक टर्म यहाँ पे याद रख लेनी है, gingivitis is inflammation of gums. Gingivitis, it is inflammation of gums. Second is root. So root, it is the basal part of the tooth and it is embedded in the socket, and socket is also known as alveolus. जो jaw bone में socket present है जिसमें कि tooth जो है वो fix होगा, that socket is also known as alveolus and it is fixed by cementum and periodontal membrane जो है वो उसको फिक्स करेगा। उसके बाद हमने बात की थी कि एक इंटरनल कैविटी प्रेजेंट होती है टूथ में, डेंटाइन के नेक्स्ट रीजन जो रहेगा, that internal cavity of tooth is called pulp cavity and it contains pulp. जो पल्प है, ये जो लिविंग टिश्यू है, ये क्या प्रोवाइड करेगा, सेंसिटिविटी प्रोवाइड करता है। So pulp it provides nourishment as well as sensitivity. जो सेंसिटिविटी रहेगी, जैसे कि, अ, गर्म ठंडे के लिए जो सेंसिटिविटी होती है वो कहाँ पे स्टार्ट होती है, तो वो पल्प टिश्यू जो है वो प्रोवाइड करेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो ह्यूमन टीथ है उनका नेचर कैसा है। सो ह्यूमन टीथ में फर्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे थीकोडोंट टीथ है ह्यूमन टीथ, डाइफायोडोंट है, बुनोडोंट और हीट्रोडोंट है। अब इन टर्म्स का क्या मतलब है, तो फर्स्ट टर्म है थीकोडोंट। थीकोडोंट मीन्स जो टूथ है it is embedded in the socket of the jaw bone, कि वो एम्बेडेड है, इसलिए इसे क्या कहा गया कि थीकोडोंट जो है वो टीथ होंगे ह्यूमन टीथ। सेकेंड डाइफायोडोंट है। डाइफायोडोंट मीन्स जबकि किसी की लाइफ साइकिल में जो है अगर दो सेट जो है वो टीथ के अपीयर होते हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस पे, तो वो क्या आ जाएगा, डाइफायोडोंट है। अगर किसी में सिंगल ही सेट है तो उसे कहेंगे मोनोफायोडोंट, यानी कि वो रिप्लेस नहीं होंगे। जैसे कि हम बात करें कुछ व्हेल है तो उनमें जो है वो मोनोफायोडोंट होंगे। प्लेटिपस हो गया यानी कि डक बिल्ड प्लेटिपस है तो उसमें भी क्या है मोनोफायोडोंट जो है वो टीथ रहेंगे। Then bunodont. Bunodont mean teeth having cusps. Cusp means जैसे कि आप यहाँ पे ये प्रोजेक्शंस देख सकते हैं, तो ये क्या है, these are cusps. सो इस तरह के टीथ को क्या कहा जाएगा कि बुनोडोंट है। Last is heterodont. Heterodont means कि डिफरेंट टाइप के टीथ प्रेजेंट हैं, मींस सेम टाइप के टीथ नहीं होंगे, आइडेंटिकल नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टीथ हैं। तो ह्यूमन बीइंग में जो है फोर टाइप्स के टीथ रहेंगे and these are incisor, canines, premolars and molars.
सो इसमें हमने बात की जो ह्यूमन टीथ है इनका नेचर कैसा है, ये थीकोडॉन्ट रहेंगे, then बुनोडॉन्ट है, इसके साथ हमने बात की डाइफायोडॉन्ट है और हीट्रोडॉन्ट है। होमोडॉन्ट किसे कहेंगे, जिसमें सेम टाइप के टीथ जो हैं वो प्रेजेंट होंगे। So human being they have four types of teeth. कौन कौन से हो गए? First is incisors. Incisors जो है these are also known as cutting teeth because इनका काम क्या है, कटिंग का काम रहेगा। So also known as cutting teeth and these are two in each half of the jaw. Next हम जो है डेंटल फार्मूला डिस्कस करेंगे तो उसमें जो एक हाफ कंसीडर किया जाएगा तो उसमें कितने जो है इंसीजर्स होंगे, तो टू इंसीजर्स प्रेजेंट है। नेक्स्ट is canine. Canine जो है it is one in each half, एक हाफ में जो है ये सिंगल कैनाइन प्रेजेंट होगा। Then इसका जो कैनाइन, कैनाइन में जो रूट रहेगी it is the longest root. जो डिफरेंट टाइप्स हैं टीथ के, जैसे कि फोर टाइप्स हैं, तो सबसे लंबी जो रूट है वो कौन से टीथ की है, तो वो रहेगी कैनाइन की लॉन्गेस्ट रूट है। Next is premolars, these are two in each half of the two jaws. ये भी ये कितने रहेंगे, तो टू प्रीमोलर्स जो हैं वो प्रेजेंट होंगे। Then molars, molars these are three in each half of the two jaws. इनका नंबर कितना है, तो थ्री रहेगा। तो इसमें हमने बात की इंसीजर्स का नंबर कितना है, टू, कैनाइंस का वन, then प्रीमोलर्स कितने हैं, two in each half of two jaws and molars कितने हैं, तो थ्री रहेंगे। टू वन टू थ्री, इस तरह से एक हाफ में ये प्रेजेंट होंगे। Then जो लास्ट मोलर्स हैं these are also known as wisdom teeth. जो लास्ट मोलर रहेगा ये कुछ लोगों में प्रेजेंट होता है और कुछ में प्रेजेंट नहीं होगा। सो, ये क्या है, विजडम टीथ इन्हें कहा जाता है because of their late development. eighteen years के बाद जो है ये अपीयर होते हैं जो विजडम टीथ होंगे, इसलिए इन्हें विजडम टीथ कहेंगे, लास्ट जो मोलर्स हैं। Then next is जो टू सेट्स हैं ह्यूमन ह्यूमन बींग्स में, वो दो सेट्स कौन से हैं, जैसा कि हमने बात की कि डाईफायोडोंट टीथ प्रेजेंट होते हैं, तो टू सेट्स रहेंगे। फर्स्ट सेट जो है वो टेम्परेरी टीथ होगा या हम इसे क्या कहेंगे, मिल्क टीथ कहेंगे। सो फर्स्ट सेट is ये रहेगा टेम्परेरी टीथ और मिल्क टीथ का, या फिर हम इसे कहेंगे डेसिड्यूअस टीथ बोल सकते हैं, बेबी टीथ कहेंगे। डेसिड्यूअस क्यों कहेंगे, क्योंकि ये शेड ऑफ होंगे, डेसिड्यूअस टीथ कहेंगे। और इनका नंबर कितना है, तो these are twenty in number, twenty जो है वो मिल्क टीथ होंगे जो कि बच्चों में होंगे। And they appear between the age of six to eleven months. ये कब अपीयर होना स्टार्ट होंगे, तो सिक्स मंथ्स, छह महीने के बाद स्टार्ट होंगे और ग्यारह महीने तक। इसके साथ साथ में कंप्लीट कब हो जाएगा, जो टेम्परेरी टीथ का सेट रहेगा वो कंप्लीट होगा आपका by the age of two years.
सो, अब हम बात करें कि जो मिल्क टीथ है इसका जो डेंटल फॉर्मूला रहेगा वो क्या रहेगा। सो फर्स्ट डेंटल फॉर्मूला में टू इंसीजर प्रेजेंट है, जैसे कि हमने बात की थी। यहाँ पे हम देखें तो ये क्या है आपका इंसीजर्स है। सो टू इंसीजर्स प्रेजेंट होंगे बिकॉज हम एक हाफ जो है वो कंसीडर कर रहे हैं। इसके साथ नेक्स्ट क्या रहेगा, यहाँ पे वन कैनाइन प्रेजेंट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वन कैनाइन प्रेजेंट है। देन नेक्स्ट आते हैं प्री मोलर्स। जो प्री मोलर्स हैं इसके लिए क्या लिखा गया है यहाँ पे जीरो। इट मीन्स कि बच्चों में जो प्री मोलर्स हैं वो एब्सेंट होंगे। So zero and then two molars present है, मीन्स लास्ट मोलर या हम कहें विजडम टीथ, जैसा कि हमने बात किया कि ये कब जो है अपीयर होंगे, तो आफ्टर एटीन ईयर्स जो है ये अपीयर होते हैं। तो डेंटल फॉर्मूला क्या बन जाएगा, एक हाफ की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ये वाला जो हाफ रहेगा, टू इंसीजर यहाँ पे प्रेजेंट है, जैसे कि ये हो गया two incisors, then canine present है, उसके बाद दो प्री मोलर्स प्रेजेंट हैं और तीन जो है वो मोलर्स प्रेजेंट होंगे। लेकिन इसमें ध्यान रखना है कि प्री मोलर्स और जो लास्ट मोलर्स हैं यानी कि जो विजडम टीथ हैं ये एब्सेंट होंगे बच्चों में। तो डेंटल फॉर्मूला जो रहेगा मिल्क टीथ का या फिर हम कहें टेम्परेरी टीथ का, वो रहेगा two one zero two upon two one zero two, यानी कि ये एक हाफ में हो गया, ये दूसरे हाफ में हो गया। सेम इसी तरह से जो है वो अपर और लोअर जॉ दोनों में ये रहेगा, यानी कि मैंडिबल और मैक्सिला में प्रेजेंट होगा। तो इसे जो है वो टू से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा, फिर आपका जो नंबर रहेगा वो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी रहेगा। जैसे कि हम बात करें टू वन टू, ये कितने हो गए टोटल, ये है फाइव, फाइव इंटू टू करेंगे तो ये क्या आ जाएगा आपके पास टेन, और उसी तरह से यहाँ पे भी सेम रहेगा, तो इधर भी कितने हैं टेन, और ये टोटल कितने हो गए तो ट्वेंटी टीथ जो है वो प्रेजेंट होंगे। नेक्स्ट इज परमानेंट टीथ। जो परमानेंट टीथ है इनका नंबर कितना है तो थर्टी टू नंबर रहेगा, लेकिन जो लास्ट मोलर है और विजडम टीथ है ये जो है वो कुछ लोगों में प्रेजेंट होंगे और कुछ में एब्सेंट ही रहेंगे। सो, अब इनकी जो अपीयरेंस है तो ये कब स्टार्ट होंगे अपीयर होना, so they appear between the age of six year, six to twelve years. लेकिन इस एज में एक्सेप्ट मोलर्स, और कौन से मोलर्स की बात हो रही है तो लास्ट मोलर्स यानी कि विजडम टीथ जो है वो इस एज पे अपीयर नहीं होंगे। अब डेंटल फॉर्मूले की अगर हम बात करें जो परमानेंट सेट रहेगा, तो परमानेंट सेट क्या होता है, ये रिप्लेस नहीं होता है, इसलिए इसे क्या कहा गया, परमानेंट सेट कहा। लेकिन जो मिल्क टीथ है और टेम्परेरी सेट रहेगा ये क्या हो जाता है, रिप्लेस हो जाता है कुछ टाइम के बाद। जैसा कि हम बात करें सिक्स ईयर्स के बाद जो है ये रिप्लेस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे डेंटल फॉर्मूले की बात करें, it is two one two three, means two incisor present है, वन कैनाइन प्रेजेंट है, टू प्री मोलर्स प्रेजेंट है और लास्ट में जो है थ्री मोलर्स प्रेजेंट होंगे।
और इसी तरह से सेकंड हाफ में भी रहेगा, जैसे कि ये एक हाफ हो गया तो इसमें कितना है 2 1 2 3 है, और ये सेकंड हाफ है इसमें भी कितना आ जाएगा 2 1 2 3, इस तरह से ही रहेगा। और इसे फिर 2 से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा because दूसरे जॉ में भी सेम यही पैटर्न रहेगा। सो इस तरह से टोटल कितने हो गए, 32 रहेंगे जो टीथ का नंबर रहेगा। अब हम देखें दोनों डेंटल फॉर्मूले में, तो इसमें एक चीज है जो कि नोटिस करी होगी आपने कि यहाँ पे 0 है, तो मतलब ये हुआ कि हमने बात की ह्यूमन टीथ कैसे होते हैं, डाईफायोडोंट है, लेकिन इसमें कुछ टीथ ऐसे हैं जो कि मोनोफायोडोंट होंगे, यानी कि जो एक ही सेट में अपीयर हो रहे हैं, वन टाइम अपीयर होंगे। तो monophyodont teeth in human beings कौन से रहेंगे, सो प्रीमोलर्स और साथ में लास्ट मोलर्स। ये क्या है, monophyodont teeth in human beings, that is premolars जो कि टेम्परेरी सेट में एब्सेंट है, यानी कि बच्चों में एब्सेंट होंगे, और साथ ही साथ जो लास्ट मोलर्स हैं यानी कि विजडम टीथ हैं, तो ये दोनों जो हैं आपके क्या रहेंगे, ये होंगे मोनोफायोडोंट टीथ रहेंगे। इनका नंबर भी आप इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना जो है वो नंबर रहेगा मोनोफायोडोंट टीथ का। देन नेक्स्ट एक बार जो है समराइज कर लेते हैं जो कि हमने डिस्कस किया टाइप्स ऑफ ह्यूमन टीथ। तो 4 टाइप्स के जो है वो ह्यूमन टीथ रहेंगे, यानी कि हेटेरोडोंट है, डिफरेंट टाइप्स के रहेंगे। सो फर्स्ट हमने बात की that is incisor. First is incisor, और इंसीजर की अगर पोजीशन देखें तो इंसीजर कहाँ पे प्रेजेंट है, तो ये रहेंगे, इनका जो पोजीशन है वो है फ्रंट, ठीक है, फ्रंट पे ये प्रेजेंट होंगे। सेकंड, किस तरह की इनकी शेप होगी, तो ये है चीजल शेप्ड, यानी कि इनके शार्प एज होते हैं, ये कटिंग टीथ है। So function is biting of pieces of food, या फिर हम कह सकते हैं कि ये कटिंग टीथ है, तो यहीं से क्लियर हो जाएगा कि इनका फंक्शन क्या है, कटिंग का है। Second type is canine. Canine की हमने बात की, कैनाइन कहाँ प्रेजेंट होंगे, on either side of incisor. Incisor के साइड में जो है वो कैनाइन प्रेजेंट है, और इनकी जो स्ट्रक्चर रहेगी वो किस तरह की होगी, so these are slightly more pointed than the incisor, ठीक है, थोड़े से नुकीले ये होते हैं, और जो कार्निवोर्स होंगे उनमें वेल डेवलप्ड होते हैं, ठीक है, एकदम कोनिकल इनकी जो है वो शेप रहेगी, शार्प होंगे। सो फंक्शन क्या रहेगा इनका, टीयरिंग, तो ये है tearing teeth. Then next is premolars. जो प्रीमोलर्स हैं कहाँ पे प्रेजेंट है, सो बिहाइंड द कैनाइन। और इनकी अगर हम शेप की बात करें या स्ट्रक्चर किस तरह की है, तो इसमें जो है वो 2 पॉइंट्स हैं। 2 पॉइंट्स यानी कि हमने बात की थी कस्प्स की, सो कितने होंगे इसमें, 2 कस्प प्रेजेंट है, और जो रूट्स हैं या 1 या फिर 2 रूट्स हो सकती हैं, अपर और लोअर जॉ में जो है वो डिफरेंट रहेगा। Then function chewing and grinding food, तो जो प्रीमोलर्स हैं these are grinding teeth, और सेम जो मोलर्स हैं उनका भी फंक्शन क्या है, च्यूइंग एंड ग्राइंडिंग ही है। So these teeths, teeth are ग्राइंडिंग टीथ। ये क्या है? ग्राइंडिंग टीथ है। और जो मोलर्स की पोजीशन रहेगी कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? बिल्कुल बैक पे प्रेजेंट होंगे, यानी कि प्री मोलर के नेक्स्ट जो है वो मोलर्स प्रेजेंट होते हैं। और इनमें कस्प कितने होंगे? तो फोर टू फाइव कस्प जो है वो प्रेजेंट होंगे, यानी कि ये जो प्रोजेक्शंस होती हैं ये प्रेजेंट होंगी। और रूट्स कितनी हो सकती हैं? तो टू और थ्री रूट्स हो सकती हैं। सो, आज के इस वीडियो में हमने बात की STRUCTURE OF TOOTH की और जो नेचर है ह्यूमन टीथ का वो किस तरह का नेचर रहेगा, कितने टाइप्स के जो है वो टीथ प्रेजेंट हैं। If you found this video helpful then do like, share and subscribe our YouTube channel. Thank you.